हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जुगतावत में उताया कि 99 निववासी लक्षमंदास वैशनव 40 वर्ष पुत्र भवर्दास वैशनव सुभा सारे 9 बजे घर से महादेव जी के दर्शन करने के लिए परिवार के साथ जा रहा था बाइक पर उसकी पतनी और बेरी साथ में थे रास्ते में पले इलाके में स्थेत पदमीनी मार्बल की चटान बाइक पर गिरने से लक्षमंदास गंबीर खायल हो गया और उसकी पतनी राजेश्वरी 38 वर्ष और पुत्री खुशी 3 साल की मौके पर ही मौत हो गई हाथसे के बाद मौके पर बड़ी संक्या में ग्रामिनों की भीरे कतरेत हो गई केलवा पुलिस्ताने से पहुंचे जापते ने ग्रामिनों की मदद से घायल को बाहार निकाला और अस्पतार पहुंचाया मुर्तक की मा बेटी के शब को निकाल जिला अस्पताव की मोचरी में बेजे वहें परिवार जनों का रो रोकर पुरा हाल है परी जनों ने बताया कि मुर्तक राजीश्वरी देवे के तीन और पुत्रियां है खाथसे में माइन्स मौले की बड़ी लाबरवाही सामने आ रही थे जागोट टिवे के सम्मधोगे से बात करते प्लवीन जुकतावत के बात अना दिकारों नहीं बिखा अस सबिर नियूज मिली के तलही के पास में मलबा गिरने से दो महिलाओं की डेथ होगी जिस पर घटनाई से पहुँचे और घटनाई से पहुँचे और एक बच्ची और एक महिलाग डेथ होगी उनको आरका उस्पिल्ल न रखा गया लक्समन दास करके जो पुरुष बाइक पे था उसका सीरिस होने से अननता उस्पिल्ल उदेब रेफर किया गया आगे परिजुनादर जो रिपोर्ट दी जाएगी अनु सरकारवाई के जाएगी जागरुक टेवी की राद समन से नरेहिंदर सिंखंगारवत की रिपोर्ट